जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 8 जुलाई सन 2023 है। महर्षि संवत्सर 106 चल रहा है। विक्रम संवत 2080 के अंतर्गत उत्तरायण, ग्रीष्म ऋतु, शुद्ध श्रावण मास, कृष्ण पक्ष की आज षष्ठी तिथि दो बजकर पचपन मिनट रात्रि पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात सप्तमी तिथि प्रारंभ होगी। आज दिन शनिवार है। आज पूर्व भाद्रपद नक्षत्र है दो बजकर छः मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र शुरू होगा। आज सौभाग्य योग है ग्यारह बजकर चौदह मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात शोभन योग शुरू होगा। आज गरकरण है चार बजकर चार मिनट दोपहर पर्यंत, तत्पश्चात बणजकरण शुरू होगा। सूर्योदय का समय है पाँच बजकर पंद्रह मिनट प्रातः, सूर्यास्त का समय है छः बजकर पैंतालीस मिनट सायं। राहु काल का समय है नौ बजे प्रातः से दस बजकर तीस मिनट दिन में। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि। आज कोई छुपी बात आपके सामने आ सकती है जिससे आपको कुछ परेशानी महसूस होगी। स्त्री वर्ग के लिए दिन खास तौर पर फायदेमंद रहेगा। हालांकि परिवार के अलावा बाकी कामों में भी उनका योगदान रहेगा। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा। ज़्यादा कामों की उलझनों में फंस कर आप अपने निजी जीवन के लिए समय नहीं निकाल पाएंगे। अपने स्वभाव और काम करने के तरीकों में समय के हिसाब से बदलाव करना बहुत ज़रूरी है। अपनी खास चीज़ों को संभाल कर रखें, चोरी होने जैसी स्थिति बन सकती है। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए परिस्थितियां बहुत अनुकूल रहेंगी। आज अपनी योग्यता से किसी भी रुकावट की परवाह न करते हुए आगे बढ़ें। घर में मेहमानों के आने से आपको बड़ी प्रसन्नता होगी। खास मुद्दों पर भी आपकी कुछ बातचीत होंगी। मन मुताबिक बात न बनने पर थोड़ा धैर्य रखें। घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रहेगी, जिसमें कुछ काम अधूरे रह सकते हैं। युवा लोग अपने मौज मस्ती में समय खराब ना करें। बिजनेस में कोशिश के मुताबिक अच्छे नतीजे मिलेंगे और उसमें जितना परिश्रम करेंगे, अपने कर्मचारियों का ध्यान रखेंगे, वैसा आपको लाभ होने के संकेत हैं। mithun राशि। कुछ समय से चल रही जो परेशानी उलझनों में दोस्त की मदद आपको प्राप्त हो सकती है। भूमि संबंधी मामला चल रहा है तो काम बन जाएगा। थोड़ा समय रचनात्मक कामों में बिताने से सुकून प्राप्त होगा।
ज़्यादा जिम्मेदारियों की वजह से थोड़ा सा मन में चिंताएं अवश्य रहेंगी। दूसरों की उम्मीद न रखें, किसी भी यात्रा को टालना उचित है। बीती हुई नकारात्मक बातें आपका थोड़ा सा मानसिक चिंता दे सकती हैं। बिजनेस के सोचे हुए काम समय पर पूरे होंगे। नई योजना में निवेश करना पड़ सकता है और उससे आपको लाभ भी होगा। ये गतिविधियां आने वाले दिनों में आपकी आर्थिक स्थिति को काफ़ी मजबूत करने वाली हैं। कर्क राशि, दिनचर्या में समय पर बदलाव आएगा। परिवार वालों के साथ घर की समस्या हल करने पर विचार विमर्श होंगे। अच्छा समाधान निकलेगा। युवाओं को प्रतियोगिता परीक्षा में मेहनत के मुताबिक नतीजे मिलेंगे। ध्यान रखें कि किसी पर भी आंख बंद करके ज़्यादा भरोसा ना करें। कोई नज़दीकी रिश्तेदार आपके खिलाफ गलतफहमियां पैदा कर सकता है। इस समय लेन देन के क्षेत्र में बहुत सावधानी रखें। भविष्य की कोई भी योजना आज ना बनाएं। बिजनेस व्यवसाय में नई संभावनाएं सामने अवश्य आएंगी, लेकिन उम्मीद के मुताबिक नतीजे कम ही मिल पाएंगे। मेहनत और कार्य क्षमता में किसी तरह की कमी ना आने दें। बिजनेस बढ़ाने के लिए सफल लोगों का मार्गदर्शन जरूर लें। ऑफिस में कोई खास प्रोजेक्ट मिल सकता है और उस पर आप काम भी कर सकते हैं। सिंह राशि, किसी दोस्त के साथ चल रहा मनमुटाव दूर होगा। अपने काम निपटाने के लिए आपको बहुत अच्छा तरीका भी मिलेगा। इससे आप खुश रहेंगे और एनर्जिक महसूस करेंगे। कहीं भी निवेश करने की योजना है तो उस पर अमल करने के लिए दिन अच्छा है। जोखिम भरे कामों से दूर रहें। लापरवाही में कानून ना तोड़ें। जल्दी ही गुस्से में आने से आपको कोई बना काम बिगड़ सकता है। राजनीतिक मामलों में दखल बिल्कुल ना दें। व्यवसाय रुका हुआ है, पैसा मिल सकता है। बिजनेस में अच्छे ऑफर मिलेंगे जो कि फ़ायदेमंद रहेंगे और स्टाफ कर्मचारियों के कामों पर नज़र रखने की आवश्यकता है। ऑफिस में बड़ी जिम्मेदारी आपको प्राप्त हो सकती है। पति पत्नी के संबंधों में अनुकूलता रहेगी। स्वास्थ्य में थोड़ा सा तनाव रह सकता है। इस समय कुछ प्रभावित हो सकते हैं। यदि आपको कोई पहले से रोग है तो अपना इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। कन्या राशि, अपने आसपास के लोगों के साथ मधुरतापूर्ण संबंध रखें। अपनी कार्य प्रणाली को योजनाबद्ध और व्यवसाय रूप से अंजाम दें। अगर घर पर किसी प्रकार के सुधार संबंधी योजना बन रही है तो वास्तु के नियमों का अवश्य प्रयोग करें। ऐसा करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। व्यक्तिगत तथा पारिवारिक गतिविधियों में संतुलन बनाकर रखें तथा वक्त के अनुसार अपने स्वभाव में भी अवश्य लचीलापन रखें। इस समय किसी भी तरह की उधारी करना आपको नुकसान में डाल सकता है। युवा गलत आदतों में गलत संगति से दूर दूरी बना करके रखें। बिजनेस में असमंजस्य स्थिति रहेगी, इसलिए सहयोगियों तथा घर के अनुभवी व्यक्तियों को निर्णय को प्राथमिकता देना बहुत ज़रूरी है और घर परिवार की अनुमति लेकर के ही कोई कार्य करें। तुला राशि।
आज आपकी कोई समस्या सुलझ सकती है जिससे आपका आत्मविश्वास और बढ़ेगा, आपको उपलब्धियां मिल सकती हैं, इनकम के सोर्स बढ़ेंगे, भविष्य की योजना को लेकर आप सकारात्मक फैसला लेंगे। किसी भी काम में जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। बच्चों की समस्याओं को सुलझाने में थोड़ा समय ज़रूर निकालें। काम अधिक होने से गुस्सा और चिड़चिड़ापन अवश्य हो सकता है, नियंत्रण रखें। बिजनेस में रुका हुआ काम तेज होगा, लेकिन नई योजना पर काम करने के लिए समय अभी ठीक नहीं है। परिवार का माहौल सुखद रहेगा। स्वास्थ्य के क्षेत्र में भारी थोड़ा जिसको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है बढ़ सकती है अथवा मौसम के कारण स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव रह सकता है। वृश्चिक राशि, दिन सामान्य रहेगा। रुके हुए काम पूरे करने के लिए क्रियाशील बने रहें, सफलता मिल सकती है। सामाजिक कामों में एक्टिव रहने के लिए कंटेक्ट बनाए रखें। स्टूडेंट्स पढ़ाई पर गंभीरता से ध्यान दें। खर्चे बढ़ने से बजट बिगड़ सकता है, हालांकि समय के मुताबिक चीज़ें व्यवस्थित होती जाएंगी। किसी भी दस्तावेज को दूसरों के हाथ में बिल्कुल ना दें। छोटी मोटी बातों को लेकर विवाद करने से दूर रहें। नया काम भी शुरू न करें, जो चल रहा है उसी कार्य को करते रहें। कार्यस्थल पर नए काम शुरू बिल्कुल न करें। मेहनत के बाद ही फायदा न मिले, ऐसी स्थिति बन सकती है। प्रॉपर्टी या कमीशन से जुड़े बिजनेस में मन मुताबिक फायदा अवश्य मिलेगा। धनु राशि, सामान्य दिन बीतेगा, लेकिन तय रणनीति पर काम करने से मन मुताबिक सफलता मिलेगी। खास लोगों का पूरा मार्गदर्शन मिलेगा। व्यस्तता के बावजूद थोड़ा वक्त अपने लिए भी निकालें। निवेश संबंधी कोई फैसला अभी ना लें। चालाक लोगों से दूरी रखें क्योंकि उनका मन आपको समझ नहीं पाएगा। कई बार ज़्यादा सोच विचार करने से समय निकाल सकते हैं। घर में बदलाव करने की संबंधी योजना बना रहे हैं तो जल्दबाजी करना ठीक नहीं है। बिजनेस में अपने प्रतिद्वंदियों को नज़रअंदाज बिल्कुल न करें। इस समय नौकरी और बिजनेस में अपनी उपस्थिति बनाए रखें। किसी भी तरह का जोखिम लेने से आपको बचना चाहिए। makar राशि, परिवार और कैरियर के मामले में दिन अच्छा रहेगा। प्रतिष्ठित लोगों से फायदेमंद मुलाकात होगी। किसी दोस्त या रिश्तेदार के साथ आपकी डील हो सकती है जो कि आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। गुस्से में आकर बेकाबू होने से आपकी मुसीबत बढ़ सकती है। गैर जरूरी खर्चे बने रहेंगे। नकारात्मक लोगों से दूरी रखें। अपने लक्ष्य से भटक जाएंगे। थोड़ा समय आध्यात्मिक जगहों पर भी जरूर दें। ध्यान साधना आदि में अपना समय बिताने का प्रयास करें। शादीशुदा लोगों के लिए बहुत दिन अच्छा है। घर का माहौल प्रसन्न खुश रहेगा। प्रेम संबंधों में नज़दीकियां बढ़ेंगी। स्वास्थ्य, ज़्यादा काम होने से थोड़ा चिड़चिड़ापन अवश्य होता है। अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें। कुंभ राशि।
कहीं पैसा उधार दिया हुआ है तो वापसी हो सकता है। विवादित मामलों को आपसी तालमेल से निपटाने के लिए अच्छा समय है। घर में रिश्तेदारों का आगमन रहेगा। निजी कामों के लिए आप समय निकाल लेंगे। ऑनलाइन कामों के जरिए दिए गए लालच में ना फंसें। यात्रा करते वक्त अनजान लोगों के साथ निजी बातें शेयर बिल्कुल ना करें, नुकसानदायक रहेंगी। कोई भी फैसला लेते समय दिल की बजाय दिमाग से लें, जल्दबाजी न करें। थोड़ी सी कोशिश से ही आपके बिजनेस के काम पूरे हो जाएंगे। नया ऑर्डर या डील फाइनल हो सकती है। कोई भी महत्वपूर्ण प्लान दूसरों से शेयर न करें, नहीं तो आपके कामों का फ़ायदा कोई और उठा लेंगे। नौकरी में कुछ बदलाव अवश्य होगा। परिवार वालों के साथ दिन आपका प्रसन्नता रहेगा। थकान जरूर आपके लिए हावी न होने दें, इसका असर आपके कामों पर पड़ सकता है। मीन राशि, आपको व्यवस्थित रख, अपने कार्य क्षेत्र को व्यवस्थित रखें, दिनचर्या को समय पर ध्यान दें, खान पान पर, तो आपके लिए अवश्य अच्छा रहेगा। थोड़ा शरीर में थकावट आपको अवश्य होगी। पुराने विवाद दोबारा उभर सकते हैं, ध्यान देने की ज़रूरत है। खास तौर से पैसों के मामले में किसी पर ज़्यादा भरोसा बिल्कुल न करें। कोर्ट के संबंधी मामलों को स्थगित रखें। फायदेमंद के चक्कर में किसी की बातों में ना आए। व्यवसाय कारोबारी मामलों में व्यस्तता रहेगी। विस्तार संबंधी गतिविधियों में अंजाम देने के लिए उत्तम समय है। यह रहा द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय महर्षि।